Hello friends, welcome back to mansistudychannel. दोस्तों आज है 12 नवंबर 2023 और 12 नवंबर 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज ही क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है। और दोस्तों आज है 12 नवंबर यानी कि हैप्पी दीपावली। ठीक है दोस्तों, आप सभी लोगों को मेरी तरफ से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप लोग दीपों से बहुत अच्छे से अपने घर को सजाइएगा और अच्छे से भी तैयारी भी कीजिएगा Current Affairs की। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, किसे हाल ही में भारत के महासर्वेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है? Who has recently been appointed as the Surveyor General of India? First option है Hitesh Kumar S Makwana, second option है संदीप कुमार सिंह, थर्ड ऑप्शन है ज्योतिष वर्मा, फोर्थ ऑप्शन है तेजेंद्र मिश्रा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Hitesh Kumar S Makwana. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। तमिलनाडु कैडर के भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस अधिकारी हितेश कुमार एस मकवाना को भारत का महासर्वेक्षक नियुक्त किया गया है। भारत की केंद्र सरकार ने कुशल शासन और प्रशासनिक नेतृत्व के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को मजबूत करते हुए वरिष्ठ नौकरशाहों के लिए महत्वपूर्ण नियुक्तियों और पोस्टिंग की एक श्रृंखला की घोषणा की है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? Who has become the player to score the fastest double century in ODI World Cup history? First option है रोहित शर्मा, सेकेंड ऑप्शन है ग्लेन मैक्सवेल, थर्ड ऑप्शन है डेविड वार्नर, फोर्थ ऑप्शन है फखर जमान। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोगों को मालूम होगा दोस्तों, तो जल्दी से बताइएगा क्या हो जाएगा राइट आंसर।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Glenn Maxwell. ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच खेले गए मैच में ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल ने ऐतिहासिक दोहरा शतक जड़ते हुए कई रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। हैमस्ट्रिंग से जूझ रहे मैक्सवेल ने अपनी पारी के दौरान 21 चौके और 10 शानदार छक्के लगाए। इस मैच में जीत के हीरो रहे मैक्सवेल ने चोटिल होने के बावजूद शानदार दोहरा शतक लगाया है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा सारे पॉइंटों को। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के किस जहाज को सेवा मुक्त कर दिया गया है? Which ship of the Indian Coast Guard has been decommissioned recently? First option है सागर शक्ति, सेकेंड ऑप्शन है संग्राम, थर्ड ऑप्शन है प्रबल, फोर्थ ऑप्शन है अचल। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी संग्राम। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय तटरक्षक जहाज संग्राम को पूरे सम्मान के साथ सेवा मुक्त कर दिया गया है। सेवा मुक्त करने के लिए बुधवार को गोवा के मोरमुगांव पोर्ट अथॉरिटी जेटी में एक पारंपरिक सशस्त्र बल समारोह का आयोजन किया गया। इस मौके पर कई सम्माननीय अतिथि मौजूद थे। इससे पहले 4 नवंबर को भारत तटरक्षक जहाज समर को कोच्चि में भारत तटरक्षक जेटी पर पूरे सम्मान के साथ सेवा मुक्त कर दिया गया। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान ने किस शहर में पोषण की पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया है? In which city the National Institute of Public Cooperation and Child Development organise the programme Poshan भी पढ़ाई है पढ़ाई भी। फर्स्ट ऑप्शन है पटना, सेकेंड है वाराणसी, थर्ड है इंदौर, फोर्थ है जयपुर।
बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी इंदौर। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान ने इंदौर में पोषण भी पढ़ाई भी जन राज्य स्तरीय मास्टर ट्रेनर प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया है। दो दिवसीय इस कार्यक्रम में 29 प्रतिभागियों ने भाग लिया। ठीक है दोस्तों, कितने प्रतिभागियों ने भाग लिया है? 29 प्रतिभागियों ने भाग लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, केंद्रीय जांच ब्यूरो के संयुक्त निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the joint director of the Central Bureau of Investigation? First option है सैयद अकबरुद्दीन, सेकेंड है अरिंदम बागची, थर्ड है वी चंद्रशेखर, फोर्थ ऑप्शन है टी नागेश्वर। बताइएगा दोस्तों, केंद्रीय जांच ब्यूरो के संयुक्त निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C V Chandrashekhar ji को। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देख लेते हैं। गुजरात कैडर के आईपीएस अधिकारी वी चंद्रशेखर को केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई में संयुक्त निर्देशक नियुक्त किया गया है। केंद्र ने 2000 बैच के आईपीएस अधिकारी चंद्रशेखर को 5 साल के लिए सीबीआई में संयुक्त निर्देशक पद पर नियुक्त किया है। कार्मिक मंत्रालय ने एक आदेश जारी कर यह जानकारी दी है। चंद्रशेखर सीबीआई में पुलिस अधीक्षक और उप महानिदेशक के रूप में अपनी सेवाएं दे चुके हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस बैंक को business change maker of the year 2023 से सम्मानित किया गया है? Which bank has been awarded the business change maker of the year 2023? First option है भारतीय स्टेट बैंक, सेकेंड ऑप्शन है Punjab national bank, third option है आईसीआईसीआई बैंक, फोर्थ ऑप्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस बैंक को business change maker of the year 2023 से सम्मानित किया गया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D, Reserve Bank of India को। ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक को change maker of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जिसने देश की वित्तीय स्थिरता बनाए रखने के लिए केंद्रीय बैंक की अटूट प्रतिबद्धता पर बल दिया। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक को change maker of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आरबीआई की ओर से गवर्नर शक्तिकांत दास ने इसे प्राप्त किया। यह सम्मान 3 नवंबर को नई दिल्ली में आईटीसीए में आयोजित Hindu business line change maker awards 2023 का भाग था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट डॉल्फिन को जारी करने का आदेश दिया है? Which state government has ordered the release to release of project dolphin? First option है राजस्थान, सेकेंड ऑप्शन है तमिलनाडु, थर्ड ऑप्शन है बिहार, फोर्थ ऑप्शन है हरियाणा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट डॉल्फिन को जारी करने का आदेश दिया है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देख लेते हैं। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने भारत सरकार के वन्य जीव आवास कार्यक्रम के एकीकृत विकास के तहत प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है। इसे 2023-24 के दौरान 8.13 करोड़ रुपए की लागत से लागू किया जाएगा। इसके तहत 60% राशि केंद्र सरकार देगी, वहीं शेष लागत राज्य सरकार वहन करेगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस मंत्रालय ने Jal Diwali women for water water for women शुरू किया है? Which ministry has launched Jal Diwali women for water water for womens? First option है गृह मंत्रालय, सेकंड ऑप्शन है जल शक्ति मंत्रालय, थर्ड ऑप्शन है आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय, फोर्थ ऑप्शन है कौशल विकास मंत्रालय। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय अपनी प्रमुख योजना Atal mission for rejuvenation and urban transformation के तहत एक प्रगतिशील पहल महिलाओं के लिए पानी और पानी के लिए महिलाएं अभियान को शुरू करने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। इस योजना में मंत्रालय के राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन एन यू एल एम की भी भागीदारी है। उड़ीसा अर्बन एकेडमी इसकी नॉलेज पार्टनर है। इस जल दिवाली अभियान का जश्न 7 नवंबर 2023 से शुरू होकर 9 नवंबर 2023 तक जारी रहेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है। World science day is celebrated for peace and development. First option है सेवन नवंबर को, सेकेंड ऑप्शन है एट नवंबर को, थर्ड ऑप्शन है नाइन नवंबर को, फोर्थ ऑप्शन है टेन नवंबर को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, 10 नवंबर को। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस हर साल 10 नवंबर को मनाया जाता है। लोगों को विज्ञान के क्षेत्र में और उसके विकास के बारे में जागरूक करने के साथ ही उससे जुड़ी जरूरी जानकारियां देना इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य है, जिसे हर साल एक थीम के साथ सेलिब्रेट किया जाता है। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस का उद्देश्य यह तय करना है कि अपने नागरिकों को विज्ञान के क्षेत्र में हो रहे विकास के बारे में जानकारी देना। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस भारतीय राज्य ने अबुआ बीर दिशोम अभियान शुरू किया है? Which Indian state launched Abua Bir Dishom campaign? First option है झारखंड, सेकेंड है उत्तर प्रदेश, थर्ड है मध्य प्रदेश, फोर्थ है हरियाणा।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस भारतीय राज्य ने अबुआ वीर दिसोम अभियान शुरू किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, Jharkhand. Jharkhand भारतीय राज्य ने अबुआ वीर दिशोम अभियान शुरू किया है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रांची में प्रोजेक्ट भवन में नगाड़ा बजाकर वन अधिकार अधिनियम 2005 के तहत वन क्षेत्र में रहने वालों को जमीन का पट्टा देने के लिए अबुआ वीर दिसोम अभियान की शुरुआत की। विदित हो कि झारखंड में 30% वन क्षेत्र है, वहीं अन्य राज्यों में कम वन क्षेत्र है, लेकिन वन अधिकार पट्टा देने में वह काफ़ी आगे हैं। झारखंड में पहली बार भूमिहीन को वन पट्टा देने के लिए व्यापक अभियान चलेगा। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझे होंगे। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन में क्वेरी रह गई हो तो आप लोग एक बार फिर से पढ़िएगा और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा दोस्तों। अगर ना आए तो आप लोग कमेंट करके देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अगर क्लास अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। और एक बार फिर से मेरी तरफ से आप सभी लोगों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आज के लिए इतना ही, शेष हम लोग कल की क्लास में पढ़ेंगे। Thank you so much.